Hello students, today we are going to start new chapter Seed becomes a plant. Students, EVS का Chapter-6 है Seed becomes a plant. Seed becomes a plant means कि सीड है वो प्लांट के रूप में कैसे बनता है। एक प्लांट है, एक बीज से प्लांट कैसे बनता है। इसको वैसे बोले तो कि एक बीज बना पौधा या प्लांट, बीज से पौधा बनना। सीड मीन्स बीज, प्लांट मीन्स पौधा या plant. You have learned about plant in your previous class. These are very useful for us. Different part of the plant are used as food. Student, you have learned about plant in your previous class. आपने अपनी पिछली कक्षा में प्लांट्स के बारे में पढ़ा है। These are very useful for us, जो अपने लिए बहुत यूजफुल है। Different part of the plant are used as food. Plant के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं वो अपन फूड के रूप में यूज करते हैं, खाने के रूप में यूज करते हैं। प्लांट्स के जैसे अपन लीव भी खाते हैं, स्टेम भी खाते हैं, जैसे शुगर केन का स्टेम है वो खाते हैं, रूट भी खाते हैं अपन। तो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स के पार्ट हैं वो अपन खाने के रूप में यूज करते हैं। अब देखिए, think and tell, food item are given in the following table, tell which part of the plant we eat in the form of food. जो नीचे टेबल दी हुई है उसमें प्लांट्स फूड के नाम दिए हुए हैं, उसका कौन सा पार्ट अपन खाने के यूज करते हैं वो बताना है। तो देखिए, सबसे पहले फूड आइटम राइस। राइस का अपन कौन सा पार्ट खाने के लिए यूज करते हैं, which part of the plant we use as food. Rice का सीड, राइस एक सीड है तो सीड है उसको खाने के रूप में यूज करते हैं। एप्पल, एप्पल को फ्रूट के रूप, एप्पल का जो फ्रूट है उसको अपन खाने के रूप में यूज करते हैं। कैरेट, गाजर का रूट है, रूट को यूज करते हैं। पर्ल मिलेट, बाजरा, बाजरे के सीड को यूज करते हैं। रेडिश रूट, रेडिश के रूट को यूज करते हैं। ऑनियन, ऑनियन को रूट यूज करते हैं अपन। तो स्टूडेंट्स ये कुछ फूड आइटम थे, उनके कौन से पार्ट अपन खाने के रूप में यूज करते हैं उसकी ये लिस्ट है। अब नेक्स्ट देखिए, process of becoming a new plant. New plant बनने की प्रोसेस क्या होती है। पिंटू है और श्रुति, इनमें कन्वर्सेशन होता है। दो स्टूडेंट हैं पिंटू और श्रुति, उनमें कन्वर्सेशन होता है। तो पिंटू बोलता है, Shruti, Shruti look under the neem tree and in basil pot. तो श्रुति को पिंटू बोलता है कि देखिए अंडर the neem tree, नीम के पेड़ के नीचे, in basil pot, basil pot means, basil pot means होता है तुलसी का गमला, जिसमें गमले में तुलसी लगी होती है उसके। तो पिंटू श्रुति को बोलता है कि देखिए श्रुति, नीम के पेड़ के नीचे और अपने तुलसी के गमले में देखिए, new and small sapling are being seen. Sapling mean छोटा पौधा। स्टूडेंट आपने रेनी सीजन में देखा होगा कि नीम के पेड़ के नीचे छोटे छोटे खूब सेपलिंग प्लांट, छोटे प्लांट ग्रो करते हैं, क्योंकि बरसात के मौसम में उनको मॉइस्चर मिलता है, पानी मिलता है, तो वो बीज होते हैं वो स्प्राउट होते हैं और पौधा, छोटा पौधा बनता है उससे। तो वो बोलते हैं कि देखो नीम के पेड़ के नीचे और तुलसी के गमले में खूब बहुत सारे small sapling plant are being seen दिखाई दे रहे हैं। तो श्रुति बोलती है यस ब्रदर, हाँ भाई, देर आर मनी सेपलिंग, यहाँ पे बहुत सारे छोटे छोटे सेपलिंग्स हैं। Brother where have these sapling come from, तो वो बोलती है कि भाई ये कहाँ से हैं ब्रदर, ये कहाँ से आए हैं सेपलिंग, छोटे छोटे पौधे सेपलिंग प्लांट्स हैं, ये कहाँ से आए हैं। Who has brought them here, इनको यहाँ पे कौन लाया है। तो पिंटू बोलता है श्रुति ड्यूरिंग रेनी सीजन, बरसात के सीजन में द प्लांट्स ग्रो नेचुरली, बरसात के सीजन में प्लांट है वो नेचुरली अपने आप ग्रो करते हैं क्योंकि उनको पानी मिल जाता है, मॉइस्चर मिल जाता है, मॉइस्चर मिलने से सीड है वो स्प्राउट होता है और ग्रो करने लगता है। तो पिंटू बोलता है कि Shruti during rainy season the plants grow naturally. Shruti brother I have uprooted a sapling, see what is seen here in. Uprooted मतलब कि दूसरी जगह प्लांट्स को रूट कर देना। ब्रदर, श्रुति बोलती है कि brother I have uprooted a sapling, छोटे पौधे को, see what is seen there in, तो इसमें क्या होगा। तो पिंटू बोलता है Shruti this is neem sapling, ये नीम का छोटा पौधा है। The root grow in nimboli, ये निम्बोली मीन्स कि जैसे नीम के ऊपर छोटे छोटे येलो स्ट्रक्चर लगती हैं, उनका जो सीड होता है उसके अंदर, उससे वो नीम ग्रो करते हैं। वो निम्बोली है वो नीचे टूट के गिर जाती हैं और फिर रेनी सीजन में उनको पानी मिलता है तो वो स्प्राउट हो जाती है। Are seen here in this is thin which turns into a sapling and called tree. फिर ये छोटा पौधा इसको अपन दूसरी जगह लगा देते हैं, रोटेट कर देते हैं, तो ये बड़ा प्लांट बढ़ जाता है और वो नीम का प्लांट होता है। It is called tree when it is grow up plant is back into the soil. जब अपन इसको दूसरी जगह सॉइल पे लगाते हैं, छोटे पौधे को दूसरी जगह लगा देते हैं, तो वो फिर बड़ा प्लांट बन जाता है। जर्मिनेशन, जर्मिनेशन स्टूडेंट क्या होता है, जर्मिनेशन बीज ग्रो करता है। जब बीज से छोटा सा पौधा ग्रो होता है, जैसे आपने कभी देखा होगा कोई चने के चने अपन भिगोते हैं तो उनके दो दिन तीन दिन बाद में उसमें थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर निकल जाती है, धागे के समान स्ट्रक्चर निकलती है। उसको जब वो निकलना शुरू होता है तो वो जर्मिनेशन, सीड का जर्मिनेशन है वो। तो देखिए जर्मिनेशन ऑन बचबारस व्हाट्स द्वादशी, बचबारस एक फेस्टिवल है, बचबारस व्हाट्स द्वादशी फेस्टिवल, बचबारस। पिंटूज मदर सोक्ड मूंग, पिंटू की माँ ने सोक्ड मूंग, मूंग को भिगोए थे, मूंग है उनके बीज को भिगोए।
Moth and grams and tied them in a cotton clothes. Moong, moth and grams, grams को बीज and tied them in cotton cloth, उन सबको भिगोया, मूंग को, मोथ को और ग्राम को, और क्या किया फिर उनको एक कॉटन के कपड़े में बाँध दिया, भिगो के कॉटन के कपड़े में टाई कर दिया, टाई मीन्स बांधना। व्हेन द नेक्स्ट मॉर्निंग, जब उसने नेक्स्ट मॉर्निंग को देखा, she tooks them out of for worship, Shruti was surprise. जब अगले दिन बछबारस के दिन जब उसकी मम्मी ने, माँ ने, मदर ने उसको खोला कपड़े को, तो श्रुति सरप्राइज हो गई, आश्चर्यचकित हो गई। क्यों, क्यों हुई आश्चर्यचकित? देखिए Shruti mother, what is this white thread like which has come out of moong. उसने बोला कि ये थ्रेड लाइक वाइट स्ट्रक्चर है मूंग में जो ग्रो हुई है वो कहाँ से आई। वो मम्मी को पूछते कि ये कहाँ से आई है, तो पिंटू बोलता है this is the root of moong. तो बोलता है कि ये रूट है मूंग की। देखो इस डायग्राम में देखिए कुछ इस प्रकार की स्ट्रक्चर, नीचे रूट है, ऊपर स्टेम है, नीचे रूट, ये फिर बड़े हो जाते हैं और फिर बड़ा होके एक प्लांट बनाते हैं पूरा। When a seed is placed in wet soil और soaked and tied, जब अपने इनको वेट सो इनको गीला किया या इसमें पानी डाला, फिर उनको टाई किया, बांधा गीले कपड़े में, root come out of it, तो मॉइस्चर लेने से बीज है वो क्या हुआ, उसमें रूट निकल आई। लेटर बाद में एक complete plant come out of it, बाद में इससे कंप्लीट प्लांट आउट होता है। इट इज कॉल्ड जर्मिनेशन। देखो बीज से फिर thread like white thread like structure निकली, वो क्या था, उसकी रूट थी, फिर ऊपर स्टेम निकलता है और स्टेम से फिर वो बड़ा होके कंप्लीट प्लांट बनाता है। You can also try this, आप भी कर सकते हो। आप किसी भी चने या मूंग के बीज को भिगो दीजिए, भिगोने के बाद उसको एक वाइट कपड़े में गीला करके उसमें बाँध दीजिए, देखोगे कि उसमें भी स्ट्रक्चर लाइक स्ट्रक्चर ग्रो हो जाती हैं छोटी-छोटी। अब देखिए, do you know seed germination depend on both internal and external factor. Seed germinate होगा या नहीं होगा ये किस पे डिपेंड करता है, इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर पे। इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर कौन से, देखिए internal factor include correct temperature. Internal factor होता है कि करेक्ट टेम्परेचर होना चाहिए, वाटर, ऑक्सीजन और एयर, एंड सम टाइम लाइट और डार्कनेस। देखिए प्लांट ग्रो तभी करेगा जिसको प्रॉपर पानी मिले, प्रॉपर ऑक्सीजन, प्रॉपर टेम्परेचर मिले और लाइट भी मिलनी जरूरी है। अगर आप कोई प्लांट ग्रो करवाना चाहते हो, अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है तो वो ग्रो नहीं हो पाएगा, वहाँ पे उसको फेवरेबल टेम्परेचर मिलना जरूरी है। नेक्स्ट देखिए, see and write down.
Take some seed और moong gram moth in a bowl, fill the bowl with water. आप मूंग, ग्राम या मोथ के कोई भी बीज लीजिए, चने के ले लीजिए, मूंग के ले लीजिए, मोथ के ले लीजिए और इनको एक बोल में वाट रख के वाटर से फिल कर दीजिए। Fill the bowl with water. पहला बोल लिया, एक कोई भी बर्तन लिया आपने, बोल लिया, उसमें मूंग के, चने के, मोथ के किसी के भी बीज रख दिए, सीड रख दिए और उसमें पानी डाल दिया। फिर दूसरा एक और लीजिए, take another bowl and place a wet cloth in it. आप फिर एक अनदर बोल लीजिए और उसमें गीला कपड़ा रखिए। Now put some seeds of moong, gram, moth and cloth are covered seeds with the wet cloth. फिर आप उस कपड़े के अंदर ये बीज रख के उसको बांध दीजिए और कहीं रख दीजिए। फिर नेक्स्ट दो बॉल हो गए, थर्ड। अब थर्ड बॉल में देखिए, take one more bowl and put some seeds of moong, gram, moth and only it in. Every day note down the your notebook these status of germination. आपको क्या करना है, तीसरा बॉल लेना है और उसमें सिर्फ आपको बीज डाल देने हैं और उसमें कुछ नहीं करना है, ना पानी डालना है, ना कुछ और करना है। अब तीनों को आपको नोटबुक में, डायरी में नोट करना है। जब आप तीनों, अब तीनों बॉल्स को आप देखोगे रोज तो उनमें क्या चेंज मिलता है देखिए। Status of germination moong, gram, moth seeds, bowl first, bowl second, bowl third. इसमें पानी डाला था, इस कपड़े वाले थे और ये कुछ नहीं था, इसमें सिर्फ बीज थे। डे फर्स्ट में देखोगे कि बॉल फर्स्ट में कोई चेंज नहीं है, फर्स्ट डे में बॉल टू में भी कोई चेंज नहीं मिलेगा और बॉल थर्ड में भी कोई चेंज नहीं मिलेगा आपको स्टूडेंट। सेकेंड डे में बॉल फर्स्ट है जिसमें पानी था, size of grains in bigger, उसमें ग्रेन्स की साइज बढ़ जाती है, वो थोड़े से फूल जाते हैं। और बॉल टू में ग्रेन ब्रेक्स ओपन, उसमें ग्रेन है वो ओपन होने लग जाते हैं और उसमें मतलब एक तरह से फूटने लग जाते हैं वो। बॉल थर्ड में नो चेंज स्टूडेंट, जब तक पानी नहीं मिलेगा उसमें कोई चेंज नहीं होगा, तो बॉल थर्ड में सभी कंडीशन में हर डे पे नो चेंज ही आएगा क्योंकि उसमें पानी नहीं दिया। थर्ड डे पे size of grain is bigger, जब पानी तीसरे दिन है वो ग्रेन्स है वो थोड़े और फूल जाएंगे, और लेकिन कपड़े में है तो उनको प्रॉपर पानी भी मिला है, मॉइस्चर भी मिल रहा है, प्रॉपर टेम्परेचर भी मिल रहा है, तो वो स्प्राउट होने लग जाते हैं, वो फूटने लग जाते हैं और उससे छोटा सा प्लांट ग्रो होता है। और बॉल थर्ड में नो चेंज। फोर्थ डे में देखिए size of grain is bigger, third day में, फोर्थ डे में और बिगर हो जाते हैं, लेकिन जब कपड़े वाले हैं उनमें से क्या होगा, grain much bigger, size of grain much bigger और स्प्राउट होने की कंडीशन बढ़ती है और इसमें नो चेंज आएगा। अब देखिए in which boll was pace of germination more why, कौन से बॉल में जर्मिनेशन फास्ट होगा और क्यों होगा। देखिए क्यों होगा, बॉल सेकंड है उसमें जर्मिनेशन फास्ट होगा स्टूडेंट, क्यों? क्योंकि because there is balance temperature and moisture, क्योंकि इसमें टेम्परेचर और वाटर का मॉइस्चर का सब कंडीशन बैलेंस है कपड़े वाले में। और in which boll is did germination start from first day itself, कौन से बॉल में जर्मिनेशन फर्स्ट डे से शुरू हो जाएगा? जर्मिनेशन फर्स्ट डे से किसी भी बॉल में स्टूडेंट शुरू नहीं होगा, वन डे में कोई भी चेंज नहीं आएगा, क्योंकि फर्स्ट डे से किसी में चेंज नहीं आएगा। Why were seeds tied in wet cloth for germination? Upon Tide क्यों करते हैं जर्मिनेशन के लिए, गीले कपड़े में उनको जर-, क्यों बांधते हैं? अब देखिए क्यों बांधते हैं, क्योंकि wet cloth given proper moisture and temperature, गीला कपड़ा है वो उनको प्रॉपर मॉइस्चर और टेम्परेचर प्रोवाइड करवाता है। In which boll I did germination not take place and why, कौन से बॉल में कोई भी चेंज नहीं होता, जर्मिनेशन नहीं होता है, बॉल नंबर थ्री में नहीं होगा क्योंकि उसमें वाटर मॉइस्चर कुछ भी नहीं था। अब student why does germination not takes place in the seeds of germ grains kept at home? देखो क्या है, why does germination not take place in these seed of grains kept at home, because they become very dry and they are not in moist condition. देखो आप जब लोग को उसमें जिसमें ग्रोथ नहीं हुई थी, मॉइस्चर नहीं आया था, seed grain kept at home. अगर आप ये क्या पूछ रहा है, ये बोल रहा है कि जब आप घर पे सीड वगैरह रखते हो, ग्रेन्स वगैरह रखते हो, तो वो जर्मिनेट क्यों नहीं होते अपने आप? जैसे आप घर पे गेहूँ रखते हो, वीट रखते हो, तो आप उनको स्टोर करके रखते हो, लेकिन वो जर्मिनेट नहीं होते जब तक उनको मॉइस्चर नहीं मिलता। तो वो क्यों नहीं होते जर्मिनेट? क्योंकि because they become very dry and they are not in moist condition. उनके पास मॉइस्ट यानी मॉइस्ट मतलब मॉइस्चर नमी नहीं होती है, पानी की मात्रा नहीं होती है, तो वो ग्रो नहीं होते हैं। अपने घर पे जो भी बीज होते हैं सूखे हैं, ड्राई हैं, वो कभी ग्रो नहीं होंगे जब तक उनको मॉइस्चर नहीं मिलेगा। अब देखिए इस प्रकार होता है स्प्राउटेड ग्राम्स। तो स्टूडेंट्स ये था कि जर्मिनेशन कब किस कंडीशन में ज़्यादा होता है, किसमें कम होता है। Eat sprouted seed and healthy, इस चैप्टर के स्टूडेंट दो वीडियो बनाएँगे क्योंकि चैप्टर लंबा है, एक वीडियो में बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा चैप्टर, इसलिए ये फर्स्ट पार्ट एक सेकंड पार्ट नेक्स्ट वीडियो बनाएँगे, उसमें कंप्लीट करेंगे इस चैप्टर को। तो इस वीडियो में यहाँ तक ही करेंगे क्योंकि ज़्यादा लंबा नहीं हो, लॉन्ग नहीं हो वीडियो, इसलिए इसके दो पार्ट करेंगे। तो ये फर्स्ट पार्ट है, इसमें यहाँ तक ही करेंगे। Eat sprouted seed and be healthy, यहाँ से नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो स्टूडेंट आज के लिए थैंक यू।